सबसे पहली समस्य है दोस्तों क्या होती है पहले आप यह समझे वो है quantity quantity तीन है small quantity, intermediate quantity और commercial quantity पहली बात quantity को आप ध्यान रखे और सिर्फ ऐसे हलके में इस case को ना ले दूसरी बात इसमें conviction rate दोस्तों बहुत हाई है बहुत सारे लोगों को सजा बुलती ही है इसके अंदर दोस्तों NDPS case में NDPS एक ऐसा case है दोस्तों जिसके अंदर की conviction rate बहुत हाई है और पहली बात तो इस case में जल्दी से लोगों को बेल मिलती नहीं और जिनको बेल मिल भी जाती है तो वो ठीक से case लड़ोगे नहीं तो conviction आपका होई जाएगा दोस्तों होता क्या है कि जादा तर लोगों में ऐसा दिखा गया है कि जब case बनते हैं अब case भी अलग-लग तरह से बनते हैं किसी को police ने पकड़ा किसी को पकड़ा crime branch ने किसी को पकड़ती है NIA National Investigating Agency जो हमारी है या कई बार मैंने देखा है कि direct rate of revenue intelligence से भी लोगे पास notice पोचते हैं अलग-लग तरह से NCB पकड़ लेती है तो ऐसे कई अलग-लग agencies हैं जहां से कि देखा जाए तो case आपके against दर्ज होता है और ऐसे मामलों में आपको jail भेज दिया जाता है यहां बहुत बड़ा जो role play होता ह है वो है quantity का तो मैं ऐसी पांच गलतिया आज आपको बताऊंगा जो पांच गलतिया आपको करनी नहीं है अपने case में अगर आप करते हैं तो उसका बहुत बड़ा खामी आजा आपको भुगतना पड़ सकता है बेल तो चलो जल्दी साब की होगी नहीं साथ-साथ में conviction rate है तो conviction भी बहुत बड़ा आपको हो सकता है सजा आपको हो सकती है तो क्या पांच गलति ना करें उन सबको जानने के लिए दोस्तों बने रही है अमारे इस वीडियो के साथ नमस्का दोस्तों फिर एक बार स्वागत करता हूँ आप सभी का अपने इस YouTube चैनल पर जिसका नाम ह क्रिमिनल प्रैक्टिस और मेरा नाम है विरिंदवर्मा जैसा कि आप सभी जानते हैं हम चीटिंग और फॉरजरी जैसे संगीन केसिज पर डिसकस करते हैं अपने इस चैनल पर और आपको बताते हैं आपके कानूनी अधिकार अगर आपका भी नाम आया है किसी भी तरह के च नार्कोटिक ड्रग एंड साइकोट्रॉपिक सब्स्टैंस एक्ट नाइनटीkum 85 का है ये कोई अभी का कानून दोस्तों नहीं है जब एक्टिया स्थित में दोस्तों आया तो उसके बाद से ही नजाने कितने ही गरफतारिया हुई, कितने ही कन्विक्शन हुए, कितने ही लोगों को सजा हुई. दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छा लग रहा है तो अभी इस वीडियो को लाइक करें, ताकि इसी तरह की लाइक से हमें मोटिवेशन मिल सकें, और परोच सहन मिल सकें इसी तरह की लीगल अवेरनेस के वीडियो आप तक पहुचाने के लिए, और आप अगर पहली बार आए हैं हमारी इस चैनल पर पहली बार देख रहे हैं हमारी इस वीडियो को हमारी चैनल को अभी सब्सक्राइब करें साथ में लगा बेल एकन जरूर दबा दें ताकि किसी तरह की लीगल एवेरनेस की वीडियो आप तक पोच सकें सबसे पहले जल्दी से इसमें बेल नहीं होती उन लोगों की जिन पर देखा जाए तो commercial quantity के चार्जिस है commercial quantity में अगर दोस्तों आपका नाम आ गया NDPS के मामले में तो आपके लिए बेल लेने के रास्ते बहुत ही tough बहुत मुश्किल हो जाते हैं क्योंकि उन मामलों को प्रूव करना पड़ेगा जल्दी से प्रूव होता नहीं सबसे पहली समझे दोस्तों क्या होती है पहले आप यह समझे वो है quantity quantity तीन है small quantity intermediate quantity और commercial quantity यह हर चीज की अलग-अलग है वो मैं आपको बताने पर आऊंगा तो वीडियो बहुत लंबी हो यह आप उनको देखो कि समझ जाओगी अब इसमें क्या होता है कि अगर commercial quantity आपकी बेल जल्दी से होगी नहीं सालों साल आपको जेल में रहना पड़ सकता है उसके बाद जाके बेल होगी और जो small quantity है उनकी बेल थोड़ा easily हो जाती है intermediate वालों को भी बेल थोड़ा देर से ही मिलती है तो quantity को समझना चाहिए आपको commercial quantity में आप पकड़े गए हो आप सोच रहे हो मैं तो बस आज गया हूँ दो मेने भी जेल से वारा जाओगा ऐसा नहीं होता दोस्तों आपके वकिल साब जो case लड़ते हैं और जो NDPS के बारे में knowledge रखते हैं वो जानते है कि इतना मु कि आपको पहले पकड़ा गया जेल में डाल दिया कि उसके बाद सजा बुल जाती है बहुत सारे लोगों को सजा बुलती ही है इसके अंदर तो conviction rate high इसी लिए है कि यहां पर ऐसा मानना है ऐसा देखना है कि जो लोग पकड़े गए हैं उन्होंने वो अपरात किया है और जो पुलिस जो बनाती है केस तो चाहें NIA बनाए चाहें आपको director of revenue बनाए चाहें फिर आपको crime branch आपको उठाती है या कोई ऐसी कोई भी investigating agency आपको उठाती है और जो case बनाते है तो इतना पका बना देते हैं कि उसके अंदर आपकी कोई निकलने गुंजाईश वो लोग छोड चुके हैं कि section 50 पर objection आए गई आएगा तो उसको बहुत पकी तरह से बनाई जाती है कई बार लोग जो जूटे case में फस जाते हैं मैं उनकी बात कर रहा हूं कि वो नहीं फसने चाहिए उनका defense मजबूत होना चाहिए तो आपको देखना पड़ेगा conviction rate बहुत हाई है तो trial को विशेश रूप से ध्यान देना वरना बेल तो ले लोगे बड़ दुबारा जेल जाना होगा और फस जाओगे अब investigation जो होती है तीसरा point में आपको बताना चाहूँगा दोस्तों investigation जो होती है चार्चीट लग गई तो आपको लगता है कि मेरी investigation हो गई complete अब मुझे बेल ल आएगी और साल भर ये FSL रिपोर्ट ही खीच जाएगी और आपकी बेल नहीं होगी तो बहतर है अगर किसी भी आपके जान कर सके संबंदी का अगर नाम आया है ऐसे केस में या फिर मेरी इस वीडियो को अभी ने कोई वकील साहब है वो सुन रहे हैं या फिर कोई भी ऐसे लॉइस प्रेंट सुनने हैं जो जानना चाहते हैं नडीपेस के बारे में तो मैं आप सभी को बताना चाहूँगा आपके पास कोई ऐसा कर केस आता है तो अपने ट्रायल को ध्यान दे FSL रिपोर्ट जल्दी मंगाए चार्जिस फ्रेम कराएं और जब ये केस आता है क्रॉ प्रेंस्टी आएगी क्योंकि जो पकड़ा गया अभी बात यहां आती है कि जो पकड़ा गया उसको अगर उसकी रिपोर्ट जो भी आएगी आप एड्मिट कर लोगी कि हाप पकड़ा गया आपके पास से तो ऐसे आप फज़ जाओगी तो ट्रायल चलाने जरूद कर लोग क्योंकि आपको ये नेगलिट करना होता है कि जिस चीज के अफिसल कराई गई वो मुझसे बरामत कभी हुआ ही नहीं अब बात आती है चोते पॉइंट में क्योंकि सुनवाई कि अगर हम बात करें दोस्तों तो हमेशा आप बेल के पीछे पड़े रहते हैं बेल हो जाए ब पकड़ा और फटाफट से बेल लेकर आ जाओगे इसमें सालों साल लग जाते हैं दोस्तों इसमें आपको ध्यान देना पड़ेगा बेल लगाने के साथ साथ ट्राइल पर विशेश रूप से ध्यान देना ही पड़ेगा अगर आपने विशेश रूप से ध्यान ट्राइल पर नहीं दिया, सालों साल बीच जाएंगे, ये मान लीजिये, सजा की तरह ही अपनी जेल काटोगे, पर बेल जल्दी से नहीं होगी, अपको ये लगे हैं, तो चार्जिस को भी चैलेंज करो, पर हो सकता है, उसमें आपको कोई ना कोई बेनिफिट मिल जाए, आपको ट्राई जुरू करना चाहिए, दोस्तों हमेशा से बोलता हूँ, मैं हमेशा सभी को, इवन अपने क्लेंट्स को भी बोलता हूँ, बोलते हैं कानून के रक्षक हो, आप भी कानून के रक्षक हो, जो कानून को गलत किसी के साथ ना हो जाए, किसी के साथ इंजिस्टिस ना हो जाए, उसमें हम सभी वकील लोग बहुत बड़ा योगधान देते हैं, तो आपको अपने applications जो भी आपको लगे सही है, लगानी चाहिए, 91 क application लगाओ, 311 की application लगाओ, इन सब पर detail वीडियो मैंने अपने इस channel पर बनाई हुई है, वो सब वीडियो से आप देखोगे, बहुत कुछ आपको सीखने हों मिलेगे, पांच भी बात दुस्तों बना चाहूँँगा मैं आपको, क्या आपको ओर ध्यान रखना है, कि कोई भी आपका व्यक्ति, बलब कोई भी सगा समन्दी जानकर अगर जेल में है, वकील साहब बहुत अच्छे से जानते हैं, केस को कैसे लड़ना है, अगर उन वकील साहब ने पहले भी अगर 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 केस केस लड़े हैं, तो और अच्छे से केस लड़ेंगे, आप उने परिशान बार बार ना करें, कि आप ऐसा लगाओ, ऐसा लगाओ, बेल क्यों नहीं हो रही है, तो उस चीज़ में दवाब में वकील साहब आ जाते हैं, औ आप कैसे वकील साहब रखोगे, क्योंकि वकील साहब अपनी पसंद के आपको अपने केस में रखने का पूरा अधिकार है, जो फंडमेंटल राइट है आपका, इसे को छीन नहीं सकता, वो डिपेंड आप पर करता है, बर जो प्रिकोशन्स मैंने आपको बताई हैं, उन कवाल पूचहें अपने यहां में वट्सैप करें, कोई भी सजेशन्न चाहते है, सजेशन्न आप ले सकते हैं, हो सकता है, कि हमारी सजेशन्न आपके किसी काम आजए है, दुस्तों मैं उम्मेद करता हूँ, आज क का हमारे वीडियो आपको अच्छा लगा हогा, हमारी वीड शुक्त के दोजने वाद हमारे इस वीडियो के साथ बने रहने के लिए